नेताओं की स्थिति क्या है सुनो। लग रहा है उन्हें कि भाजपा में जाए बिना फ्यूचर को अपने मटिया मेट कर रहे हैं। और सुनना, नए लड़के लड़कियां सब बैठे हुए हैं, सुनना, ब्रेकअप करके अपनी पार्टी से कई नेता अब भाजपा के नेताओं को डेट कर रहे हैं।
क्या भाई?
भाजपा के नेताओं को। और सुनिए, शिंदे जी ने कहा कि अब गेट बंद हो गया हमारे लिए, अब हम किसी को नहीं एंट्री देंगे।
डेट कर रहे हैं।
मौका नहीं मिल रहा भाजपा में जाने का, खटखटा रहे हैं, ओपन गेट कर रहे हैं। कुछ ऐसे भी हैं जो कि लॉगिन भी कर चुके हैं, भाजपा के ओटीपी का वेट कर रहे हैं। भाजपा के। और एक और चीज, अभी जो शहजाद भाई ने बात कही थी बिल्कुल वहीं से मैं उठा रहा हूं बात, सुनिए कि ग्रस्त परिवारवाद से हैं सारी पार्टियां, ये खुद किसी दूसरे को जगह नहीं दे रही, केवल अपना परिवार। और स्वार्थवश ये मिले हैं, वरना तो ये बताओ कौन है जो आपस में दगा नहीं दे रही। भाजपा पे भ्रष्टाचार का आरोप वो लगाएं, घोटाले में कोर्ट जिन्हें सजा नहीं दे रही। माफ करना मगर नैतिकता वाली बात मुंह से विपक्षियों के शोभा नहीं दे रही।
अभी शैलेश भाई ने कहा ईडी से बदल गए, इससे बदल गए, कोई नहीं बदला, अपने आप आए थे वो, हमने किसी को नहीं बुलाया। महाराष्ट्र के अंदर चार पंक्तियां सुनिएगा। खुद चले आए हम तो सवाली नहीं, नजरें हमने किसी पे भी डाली नहीं, पंजे वालों को रोका है मत आइए, भर गई सब जगह कोई खाली नहीं, भर गई सब जगह कोई खाली नहीं। और कमल का जवाब नहीं है साहब, सुनिएगा कैसे मोदी जी का जलवा 2024 में बिखरने वाला है। खुशबू ऐसे कमल की बिखरने लगी, फिर से तस्वीर अपनी संवरने लगी, जलवा मोदी का दिखने लगा है यहाँ, बिन election के सीटें यूं मिलने लगी, बिन election के सीटें यूं मिलने। और अंतिम पढ़ता हूं साहब, आप सोचिए जरा कि आपके दिल पे जो पर्दा पड़ा हुआ है पूरे देश में कि हम बहुमत ले आएंगे सारे दल मिलके। चार पंक्तियों में बताता हूं। पर्दा आंखों से अपने हटा लो जरा, फूट घर में पड़ी है संभालो जरा, मोदी जी को हटाने कहाँ चल दिए, अपने रिश्तों को पहले बचा लो जरा, अपने रिश्तों को पहले बचा लो।
पूरा देश सुने, युवा सुने। और किशोर जी, मैं आपके माध्यम से ही पहुंचाना चाहता हूं, सुनिएगा। सियासत में नहीं मालूम खेले दाव कब कोई, नहीं होता हमेशा के लिए इसमें तो रब कोई, नहीं होता हमेशा के लिए इसमें तो रब कोई, मगर कुर्सी की खातिर ये सुनिश्चित है सियासत में, भले उठने की सीमा हो नहीं गिरने की अब कोई। भले दोस्तों, मैं तमाम जिम्मेदार लोग बैठे हैं, हमारे सारे कवि, एक बात कहना चाहता हूं, सुनिए।
जियो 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 जियो।
बिना मतलब सियासत में किसी को कौन ढोता है, जिसे मौका मिले वो राह में बस शूल बोता है। भतीजा कह रहा है उम्र जी ली अब रहम कर दो, भतीजा कह रहा है उम्र जी ली अब रहम कर दो। चचा बोला सियासत में रिटायर कौन होता है, चचा बोला सियासत में रिटायर कौन होता है। और सारे नेता किसी भी दल के हों, लेकिन एक बात कहना चाहता हूं, सुन लें। समंदर पी गए कितने अभी तक प्यास बाकी है, बहुत खाया अभी तक भूख का एहसास बाकी है। पिचासी साल के नेता से पूछा तो लगे कहने कि जब तक सांस बाकी है तभी तक आस बाकी है, कि जब तक सांस बाकी है तभी तक आस बाकी है।
क्या बात है।
उन पर है कि समंदर ये तेरी खामोशी कुछ और कहती है, मगर साहिल पे टूटी कश्तियां कुछ और कहती हैं। समंदर ये तेरी खामोशी कुछ और कहती है, मगर साहिल पे टूटी कश्तियां कुछ और कहती हैं। और मेरी आंखों ने देखे हैं इस शहर के कई मंजर, मगर अखबार की सुर्खियां कुछ और कहती हैं।
वाह वाह, क्या बात कही है आपने सर। लेकिन ये भी उतना ही सच है कि ये गठबंधन की बैठकें भी कुछ और कहती हैं। हाँ, ये क्या क्या हो रहा है गठबंधन में? नीतीश जी गठबंधन के लिए एक एक कर लोगों को साथ लाते हैं और लोग हैं कि बैठक का मजा लेकर भाजपा के साथ चले जाते हैं। अपने सहयोगी ही 24 का प्लान न बिगाड़ दें, कांग्रेस आइस पाइस का सोचती रहे और भाजपा धीरे से आके धप्पा मार दे। डूबी हुई कंपनी में उधार लेकर इन्वेस्ट क्यों कर रहे हैं, जब लास्ट में सबको अलग होना ही है तो खामखा बैठक में टाइम और पैसा वेस्ट क्यों कर रहे हैं? जबरदस्ती के मिलन से कोई उत्सव नहीं मन सकता है। जहां सारे चाणक्य ही बैठे हों वहां कोई राजा नहीं बन सकता है।
बहुत बढ़िया।